स्वागते आपका दाही मालियन स्टेटी एडूप चैनल पर हमासिस कुमारस्तोगी आज आपके सामने हम महत्पुट वीडियो लेकर आए हैं इस वीडियो में हम बताएंगे आज आपको कि उत्तर प्रदेश में पैट की परिक्षा पास करने के बाद आप लोग कौन-कौन से पदों पर एपलाई कर सकते हैं और खाली पदों का पूरा बियौरा आज आपको इसी वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा इस वीडियो को आप लोग इसलिए पूरा जरू देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भ इसी के माध्यम से आज आपको पूरी जानकारी मिलेगी और इसके बारे में पैट की परिक्षा के बारे में यानि की पूरी जानकारी हम बदा चुके हैं आपको वीडियो के माध्यम से अगर आपने वीडियो नहीं देखी हैं तो आप लोग हमारी प्ले लिश्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं तो देखिए आज आपके लिए बहुत ही जादा महत्पुन वीडियो होने वाली है जैसे जिसमें लिखा है कि पैट पास करने के बाद खाली पदों का पूरा ब्यौरा यानि कि पैट की परिक्षा के लिए नियुन्तम योगिता इंटर मांगी गई हैं और इसके आविदन जो हैं जल्द सुरू हने वाले हैं उत्तर परदेश में आगर आप इस परिक्षा को पास कर लेते हैं यानि कि पैट की परिक्षा पास कर लेते हैं तो आप लोग कौन-कौन से पदों पर एपलाई कर सकते हैं ये पूरा ब्योरा आज आपके सामने है देखिए इसमें लिखाए कि महत्पुन खाली पदों का ब्योरा इसमें लिखाए कि लेकपाल के लगवग उत्तर प्रदेश में 7882 पद खाली है और इसके बाद हैं बेसिक बेभिन विभगों में लीपिक के पद खाली है यह साथ ही आर पद इसके बाद है कि लेखा परिख्षक के के पद तेरा सु तीन पद इसमें खाली है और इसके बाद हैं ग्राम में विकास में 1688 पद इस हमें मीर्थ और इसके बाद परिवार कल्यार में 9222 पद रिक्त हैं और आगे लिखाए कि बाल विकास पुष्टाहार में 3448 पद इससमें रिक्त चल रही हैं और इसके बाद इसमें नगर निकाए में 383 पद हैं लेकिन आपको बता दें इसमें सवी के लिए उसके बाद इसमें अलग-अलग योगता मांगी आएगी जैसे की लेकपाल के लिए CCCC होना आपके लिए जरूरी है तो इसलिए आपको पैट की परिक्षा जरूर पास करनी है उसके बाद इसमें किसी बिगेंसी में इसमें सनाता मांगे आएगा किसी में इंटर पास योगता मांगे आएगी तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं जिससे कि आगे भी हम इसी प्रिकार की नएने वीडियो आपको इसी चैनले के माध्यम से प्रोवाइट कराते रहेंगे इसलिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप लोग और देखते रहें आप लोग हमारे चैनल दा हीमालिन स्टेडी यूटूब चैनल धन्यवाद